सीरीज की शुरुआत एक फेमस एक्ट्रेस जिन शिम से होती है, जो आजकल ड्रग्स के केस में फंस चुकी है। अब हम दो साल के बाद का सीन देखते हैं, जिसमें टीवी पर गुमनाम हो जाने वाले एक्टर्स का बता रहे हैं। जिनशिम उस टीवी शो में अपना नाम दे के उदास हो जाती है। जिनशिम एक अच्छी फिल्म में काम करना चाहती है, जिसके लिए वो ऑडिशन के लिए भी जाती है, पर उसकी बुरी एक्टिंग और स्कैंडल की वजह से राइटर मना कर देती है। पर फिर राइटर एक शर्त पर मान जाती है कि जिनशिम को लॉ फर्म में रियल लाइफ एक्सपीरियंस लेना होगा। जिनशिम का सीईओ येन उसे अपने एक कजिन जून की लॉ फर्म में एक्सपीरियंस के लिए भेज देता है। जून जिनशिम के फर्म ज्वाइन करने पर बहुत खुश हो जाता है, क्योंकि वो उसका बहुत बड़ा फैन है। जिनशिम टिप टॉप तैयार होकर बहुत देर में ऑफिस पहुंचती है। सब लोग उसे वेलकम करते हैं। उसको जंग के साथ काम करने को कहा जाता है, जो एक बहुत रूड इंसान था। जंग जिनशिम को काम करने के रूल सिखाता है। थोड़ी बात करने के बाद वो समझ जाता है कि जिनशिम कोई काम करना नहीं जानती। जिनशिम उसे सही प्रूफ करते हुए हर काम खराब करने लग जाती है, जिस पर तंग आके आखिर में जंग उस पर गुस्सा होता है, पर जिनशिम हिम्मत नहीं हारती। अगली सुबह जिनशिम टाइम पर वेल ड्रेस होकर ऑफिस पहुंचती है। जंग अपने ऑफिस रूम में पहुंचता है, पर जिनशिम के डेस्क साफ करने पर वो खुश होने के बजाय बहुत गुस्सा करता है, क्योंकि जिनशिम ने एक इम्पोर्टेंट फाइल गुम कर दी थी। कुछ देर में जून वो फाइल लेकर आते हैं और बताते हैं वो स्टडी के लिए ले गए थे। ये सुन के जंग जिनशिम के साथ अपने बिहेवियर पर शर्मिंदा होता है। जिनशिम के लिए रखी गई पार्टी में वो ड्रिंक करके जंग के उसके साथ बुरे बिहेवियर पे बहुत बदतमीजी करती है। घर पहुंचकर वो बहुत एम्बैरेस्ड फील करती है। अगले दिन जिनशिम जल्दी ऑफिस पहुंच जाती है, पर जंग उसे सॉरी करने के बजाय उसे ज्यादा ड्रिंक ना करने का मशवरा देता है। लंच टाइम में जून मैनेजर को जिनशिम के लिए लंच ले जाने का कहते हैं। फिर वो पंद्रह साल पहले का सोचने लगते हैं, जब वो खुद इतने अमीर नहीं थे और जिनशिम भी एक स्कूल गर्ल थी। तब उसे देखकर पहली बार जून ने ही उसे एड में काम दिलवाया था, तभी वो इतनी फेमस हो गई थी। जिनशिम का मैनेजर आर्मी में जाने की वजह से उसे पिक नहीं कर सकता। जिनशिम खराब गाड़ी चलाने की वजह से मसले में पड़ जाती है और एक आदमी गुस्से में उसे मारने ही लगता है कि जंग हीरोइक एंट्री देते हुए उसे बचा लेता है, जिसके बाद जंग ऑफिस में काफी हद तक जिनशिम के साथ ठीक हो जाता है और जिनशिम भी उसे अपने काम और मेहनत से मजीद इम्प्रेस कर लेती है। जंग ओवर टाइम करता है तो वो भी रुक जाती है, लेकिन उसकी डेस्क पर ही आंख लग जाती है। जंग उसे नींद से उठाकर डिनर पर ले जाता है। वो दोनों एक छोटे से होटल में जाते हैं जहां जिनशिम के पोस्टर्स थे, लेकिन थोड़ी देर में उसके पोस्टर्स की जगह और मॉडल के पोस्टर्स लगा दिए जाते हैं। वहाँ लोग जिनशिम की बुराई भी करते हैं, लेकिन जिनशिम का पॉजिटिव एटीट्यूड देख जंग उससे और इम्प्रेस हो जाता है। वापसी पर जंग जिनशिम से अपने बुरे बिहेवियर की माफी मांगता है। अगले दिन जंग जिनशिम को लेकर एक क्लाइंट के पास जाता है, लेकिन वो जिनशिम की आइडेंटिटी बिल्कुल छुपा देता है। वापसी पर वो लोग लंच एंजॉय करते हैं। घर जाकर जिनशिम लॉ बुक्स पढ़ते हुए जंग को सेल्फी भेजकर बताती है कि वो अच्छी सेक्रेटरी बनने के लिए मेहनत कर रही है। जंग स्माइल करता है। यहाँ से उनके दरमियान कनेक्शन बनना शुरू हो जाता है। जिनशिम जंग को बेसिक लॉ सिखाने की रिक्वेस्ट करती है ताकि उसके साथ ज्यादा टाइम गुजार सके, पर जंग उसके साथ रोमांटिक होने के बजाय उसे पढ़ाने लग जाता है। इसीलिए रात में जिनशिम जंग को मूवी दिखाने ले जाती है। उसी दौरान जिनशिम जंग के हाथ पर अपना हाथ रख देती है और दोनों साथ अच्छा टाइम गुजारते हैं। नेक्स्ट सीन में एक लड़की परेशानी में ऑफिस एंटर होके जंग से मिलने को कहती है। वो जंग को बताती है उसका बॉयफ्रेंड उसे स्टॉक कर रहा है, उसने ब्रेकअप कर लिया है क्योंकि वो बहुत साइको सा था। ये सब सुनकर जंग कहता है इतने सबूत काफी नहीं होंगे। जिनशिम उस लड़की के साथ उसके घर सबूत इकट्ठा करने जाती है। वहाँ उस लड़की का बॉयफ्रेंड उन दोनों पर हमला कर देता है, पर जंग फिर हीरो की तरह आकर उन्हें बचा लेता है और पुलिस उस लड़के को अरेस्ट कर लेती है। इस सब में जंग को कट लगता है, जिसे साफ करते हुए जिनशिम और जंग में नजदीकियां बढ़ जाती हैं। जंग की एक फ्रेंड रूम उसे लंच पे ले जाती है, जो देख जिनशिम जेलस हुए जंग के वापस आने पर गुस्सा होती है, पर बेचारा जंग उसके गुस्से की वजह ही समझ नहीं पाता। घर पहुंच जंग का फ्रेंड भी उस पर लंच के लिए गुस्सा करता है क्योंकि वो रूम के लिए फीलिंग्स रखता है। तब जंग को जिनशिम के गुस्से की वजह समझ आती है। जून जंग को हस्बैंड मर्डर केस देते हैं। वो लोग काम शुरू कर देते हैं। जिनशिम केस स्टडी करके कहती है वाइफ ने हस्बैंड को सेल्फ डिफेंस में मारा है, लेकिन जंग कहता है ये केस आसान नहीं है। सीन कोर्ट में शिफ्ट होता है। जंग की कोर्ट में अपोनेंट उसकी फ्रेंड रूम है। दोनों के आर्ग्यूमेंट से केस अगली डेट पर शिफ्ट हो जाता है। ऑफिस से वापसी पर जिनशिम का मैनेजर उसे लेने आता है, जिसे देखकर जंग बहुत जेलस होता है। जिनशिम भी जंग की जेलसी फील करते हुए खुश होती है। नेक्स्ट डे जंग जिनशिम से थोड़ा नाराज था। वो बताती है रात वो अपने मैनेजर के साथ गई थी। ये सुनकर जंग का मूड ठीक हो जाता है। वो दोनों केस इन्वेस्टिगेशन के लिए एक जगह जाते हैं। वहाँ कोई अजनबी जंग पर हमला कर देता है। जंग जख्मी हालत में ही उस आदमी को पकड़कर पुलिस के हवाले कर देता है। नेक्स्ट डे जिनशिम उस आदमी के पास जाती है और जंग कोर्ट चला जाता है। जिनशिम उसको कोर्ट में ले आती है, जहां ट्रायल के दौरान वो आदमी ही उस औरत के हस्बैंड का कातिल निकलता है और जंग केस जीत जाता है। घर पहुंचकर वो ड्रिंक करने लगती है और नशे में वो जंग को अपने प्यार का इजहार कर देती है। जंग हैरान होता है। सुबह उठकर जिनशिम को अपनी गलती का एहसास होता है। वो शर्मिंदगी की वजह से ऑफिस ही नहीं जाती। जिनशिम अपने घर से उस चिकन रेस्टोरेंट जाती है जहां वो जंग को मिलती थी। उस जगह जंग भी आ जाता है और जिनशिम से अपने प्यार का इजहार करता है और यहाँ उनकी लव लाइफ शुरू हो जाती है। वो डेट पर जाने का प्लान करते हैं, पर यून जिनशिम को कोई का असिस्टेंट बना देते हैं और डेटिंग के पहले ही दिन दोनों अलग हो जाते हैं।
जिनशिम खोई के ऑफिस में अपनी राइवल एक्ट्रेस का केस देखती है। उस एक्ट्रेस के आने का सुन के जिनशिम छुपने की कोशिश करती है, पर वो एक्ट्रेस उसे देख के इंसल्ट करती है। घर आकर जिनशिम का मूड ऑफ था। इतनी देर में जंग वहाँ आकर उसे डेट पर ले जाता है। वहाँ वो अपने प्यार का इजहार जिनशिम से करते हुए उसे गले लगा लेता है। अगले दिन जिनशिम डिनर डेट प्लान करती है, लेकिन जंग की रूम के साथ पहले से कमिटमेंट थी। जिनशिम को अपनी कलीग के साथ डिनर पर जाना पड़ता है, जहाँ उसे पता चलता है जंग रूम को पसंद करता था, लेकिन रूम उसके दोस्त वॉन में इंटरेस्टेड थी। ये सुनकर उसका दिल टूट जाता है। वो जंग के घर के बाहर मिलकर गुस्से का इजहार करती है। वो एडमिट करता है कि वो रूम को पसंद करता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। इतनी देर में उसका दोस्त भी आ जाता है। वो जिनशिम की गलतफहमी दूर करता है। अकेले लेट नाइट ऑफिस वर्क करते हुए जंग को जिनशिम याद आने लगती है। तभी वो वहाँ आ जाती है। जंग उसे अपने करीब करके प्यार का एहसास दिलाता है। उनमें नजदीकियां बढ़ जाती हैं। जिनशिम अपनी वर्क और लव लाइफ में बिजी है। वो डिनर डेट जंग के साथ एंजॉय करती है, लेकिन जिनशिम की खुशियों पर किसी की नजर थी। यहाँ ली की एंट्री होती है। उसी ने जिनशिम को ड्रग्स केस में फंसाया था। पार्किंग एरिया में जिनशिम को लगता है कोई उसके पीछे है। जल्दी में वो अपना पेन गिरा के ऑफिस में चली जाती है। वो आदमी ऑफिस में उसे उसका पेन देने आता है तो उसे पता चलता है वो आदमी जंग के फादर है। थोड़ी देर में जंग को उसकी मदर की कॉल आती है। वो बताती है कि उसके फादर पर गलत केस बनाकर उन्हें सस्पेंड कर दिया गया है। वो अपने फादर का केस लड़ने की तैयारी करता है। जिनशिम भी उसकी हेल्प करती है। कोर्ट में अपने फादर की सच्चाई साबित करने के लिए वो सबूत देता है, जहां उनकी जीत होती है। हियरिंग के बाद वो लोग लंच पर चले जाते हैं। तब जंग अपने फादर को बताता है जिनशिम उसकी गर्लफ्रेंड है। ये सुनकर पहले तो वो शॉक्ड होते हैं, फिर हंसने लगते हैं। जंग रात में जिमशिम को ड्रॉप करने जा रहा था कि एक कार उनका पीछा करके उनका रास्ता रोक लेती है। उस कार में ली था, जिसे देखकर जिनशिम डर जाती है। जंग उसे प्रोटेक्ट करता है। ली उन दोनों को देखकर वहाँ से चला जाता है। जंग जिनशिम को इतना परेशान देखकर उसके साथ ही रुक जाता है। जिनशिम उसको पास्ट बताती है जब ली फैन के तौर पे उससे मिला, लेकिन वो उसे ड्रग्स देकर सुला देता है। उस रात वो किसी तरह बच जाती है। तब से ली हर जगह उसे स्टॉक कर रहा है, लेकिन एक बार उसने उसे धोखे से बुलाकर जबरदस्ती करने की कोशिश की। तब नारकोटिक्स डिपार्टमेंट ने उन दोनों को अरेस्ट कर लिया। जिनशिम स्कैंडल में फंस गई। लोग उसे गलत समझते रहे। उसका करियर बर्बाद हो गया। अगले दिन ऑफिस में जिनशिम काम के दौरान बहुत अपसेट थी। उसका मूड ठीक करने के लिए जंग उसे डेट पर अम्यूजमेंट पार्क ले जाता है। ली अपने आदमी से कहकर जिनशिम की पिक्चर्स क्लिक करवा रहा था, तब उसे जंग पकड़ लेता है। जिनशिम उसका मेमोरी कार्ड ले जाती है और कॉल करके ली को कोर्ट में घसीटने की धमकी देते हुए ऑफिस चली जाती है। ऑफिस से वापसी पर जिनशिम के सीईओ उसे बताते हैं ड्रामे के इन्वेस्टर उसे कास्ट नहीं करना चाहते। वो दोनों उस इन्वेस्टर से बात करने जाते हैं। वहाँ जाकर पता चलता है वो इन्वेस्टर तो ली है। जिनशिम की आखिरी उम्मीद भी टूट जाती है। घर आकर वो बहुत परेशान थी। जंग उससे मिलने आता है और उसका मूड अच्छा करने के लिए एक स्टफ टॉय भी लाता है।
अगले दिन वो ऑफिस जाकर जंग को ली के खिलाफ केस लड़ने का कहते हुए सबूत भी देती है। जंग उसे घर ड्रॉप करके चला जाता है, लेकिन कुछ गड़बड़ महसूस होने पर वापस जिनशिम के घर आता है, जहां ली यौन का सामान तोड़ रहा था। जंग उसे रेस्क्यू करता है, पुलिस को बुलाकर उसे अरेस्ट करवा देता है। ली न्यूज में आ जाता है। जंग जिनशिम को चीयर अप करता है, उसे फैंस के पॉजिटिव कमेंट्स दिखाता है। फिर वो बाहर घूमने जाते हैं। जब जंग उसे घर छोड़ता है तो जिनशिम उसे किस देती है। जिनशिम मैनेजर को सारी बात बता देती है। नेक्स्ट डे वो राइटर जिनशिम को दोबारा कास्ट करने के लिए आती है क्योंकि उसके बारे में नेगेटिविटी खत्म हो गई। बहुत इन्वेस्टर उसे कास्ट करने में इंटरेस्ट शो करने लगते हैं और इस तरह जिनशिम को उसका खोया हुआ मकाम वापस मिल जाता है। फिर वो ऑफिस के लिए निकल जाती है, जहाँ मीडिया लॉ फर्म के बाहर जमा था। वहाँ सबको सच्चाई पता चलती है कि जिनशिम अपने ड्रामे की वजह से उस फर्म में काम कर रही थी। जंग उसे मीडिया से बचाकर एक तरफ ले जाकर हग करके कॉन्ग्रेचुलेट करता है। तब जिनशिम की परेशानी भी दूर हो जाती है। वो समझ रही थी ये न्यूज सुनकर जंग नाराज हो जाएगा। जब जंग जिनशिम को ड्रॉप कर रहा था तो जिनशिम का मैनेजर उसे मिलने के लिए बुलाता है। वो जंग को बताता है कि कैसे जिनशिम ने लाइफ के अप्स एंड डाउन्स फेस किए हैं, अब जाके उसे कामयाबी मिली है। अगर उन दोनों का अफेयर मीडिया पर आ गया तो जिनशिम मुश्किल में पड़ जाएगी। तब वो उसे ब्रेकअप करने का कहता है। जंग परेशान हो जाता है। उधर जून जंग को उसकी और जिनशिम की वायरल पिक्चर्स दिखाते हैं जिसमें दोनों लंच कर रहे थे। तब वो उन्हें कहता है ऐसी कोई बात नहीं है। जिनशिम उस पिक्चर के बाद रिलेशनशिप को पब्लिक करने का कहती है, लेकिन जंग उसे मना कर देता है। ऑफिस के लोग जिनशिम को फेयरवेल पार्टी देते हैं। पार्टी के बाद जंग जिनशिम को फिल्म दिखाने ले जाता है। वापसी पर वो उसे कहता है कि तुम अपनी दुनिया में खुश रहो और मैं अपनी दुनिया में। ये सुनकर जिनशिम शॉक्ड हो जाती है। जंग वहाँ से चला जाता है। जिनशिम भी घर आकर रोने लगती है। उसका मैनेजर उसकी हालत देखकर पूछता है तो वो सब बता देती है, लेकिन वो अपना डेस्क क्लियर करने लास्ट टाइम के लिए ऑफिस जाती है। वो जंग से बात करने की कोशिश करती है, लेकिन वो गुड बाय कहकर चला जाता है। फिर वो एक बार में अपने फ्रेंड के पास जाता है जो उसे जिनशिम का नाम लेकर छेड़ने लगता है। तब वो उसे ब्रेकअप का बता देता है। जिनशिम और जंग दोनों अपनी अपनी लाइफ में बिजी हो जाते हैं। वो एक दूसरे को भुलाने की कोशिश करते हैं, पर जंग को हर गुजरते दिन के साथ जिनशिम याद आती है। एक दिन जंग को हस्बैंड मर्डर केस में इन्वॉल्व क्रिमिनल की माँ मिलने आती है, जो बताती है कि उसका बेटा मेंटली डिस्टर्ब्ड है, वो कातिल नहीं। जंग को दोबारा इन्वेस्टिगेशन पर पता चलता है कि कुछ बहुत गलत हो गया है। शूटिंग के दौरान एक ब्रेकअप सीन करते हुए जिनशिम जंग को याद करके रोने लगती है। वो सीन सबको पसंद आता है, लेकिन जिनशिम की हालत तो बस वही जानती है। उसे शूटिंग के दौरान उसके ऑफिस वाले मिलने आते हैं। वो जंग का पूछती है तो सीईओ उसे बताते हैं कि जंग मर्डर केस को दोबारा ओपन करने वाला है। जंग अकेला ही केस लड़ने का फैसला करता है क्योंकि वो अपनी गलती को ठीक करना चाहता है। वहाँ वो जिनशिम को बहुत मिस करता है।
जो हर कदम पे उसका साथ देती थी। केस को रीओपन करने की वजह से सीईओ और जंग में बहस हो जाती है, लेकिन बाद में चीजें ठीक हो जाती हैं। वो लोग मिलकर मर्डर केस पर काम करते हैं। जिनशिम जंग को चेयर अप करने के लिए उसके ऑफिस आती है, लेकिन वो कोल्ड बिहेवियर शो करता है। जिनशिम परेशान हो जाती है। उसकी परेशानी देखकर उसका मैनेजर उसे सारी बात सच बता देता है जो उसने जंग से की थी। जिनशिम पहले तो अपसेट होती है, फिर खुश होती है कि जंग को उसकी इतनी परवाह है। फिर वो उसे मनाने की कोशिश करने लगती है, हर जगह उसे स्टॉक करती है। जंग उसे ये सब करने से रोकता है, लेकिन वो नहीं मानती। कोर्ट में हियरिंग का दिन आ जाता है। वहाँ जंग सबूत पेश करके बताता है कि वाइफ ने ही अपने हस्बैंड का मर्डर पहले ही प्लान किया हुआ था। उसने उसको जाल में इंश्योरेंस के पैसे के लिए फंसाया था। वाइफ को सजा हो जाती है। जंग केस जीत जाता है। सब उसे पार्टी देना चाहते हैं, लेकिन जिनशिम उसका वेट कर रही थी। वो उसे मिलने जाता है। वहाँ जिनशिम उसके खौफ को उसके दिल से निकालते हुए कहती है कि उसे बस उसकी परवाह है। तब जंग भी समझ जाता है कि वो एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते। वो प्यार का इजहार करते हुए हग कर लेते हैं। वो दोनों ज्यादा टाइम साथ गुजारना चाहते हैं। जंग जिनशिम के घर पर रुक जाता है। दोनों पिछले गुजरे दिनों की बातें करते हुए कहते हैं कि एक दूसरे के बगैर दिन गुजारना मुश्किल थे। सुबह में जिनशिम जंग के लिए नाश्ता बनाती है। इतने में उसका मैनेजर आ जाता है तो वो जंग को वॉशरूम में छुपा देती है। जिनशिम किसी तरह मैनेजर को भगाती है, पर वो वॉशरूम यूज करने के लिए आ जाता है। तब जंग बाथ टब में छुपा था, लेकिन उसके फोन की बेल बज जाती है। मैनेजर जंग को देखता है तो हैरान हो जाता है। जंग क्लाइंट की कॉल का कहकर वहाँ से चला जाता है। जिनशिम एक लीगल ड्रामा कर रही थी। उसके सीईओ को ड्रामा के लिए लीगल एडवाइजर की जरूरत थी। वो लॉ फर्म में किसी एडवाइजर का कहता है। जिनशिम का नाम सुनकर जंग एडवाइजर बनने के लिए तैयार हो जाता है और अगले दिन जिनशिम को सरप्राइज देने के लिए शूट पर चला जाता है। जिनशिम उसे देखकर बहुत खुश होती है। शूटिंग के दौरान दोनों का रोमांस चुपके चुपके चलता रहता है। वो दोनों जिनशिम के घर ड्रामा सीन्स की प्रैक्टिस के लिए इकट्ठा होते हैं। वहाँ जिनशिम इमेजिन करती है कि जंग के साथ वो किसिंग सीन प्रैक्टिस कर रही है, लेकिन असल में जंग उस सीन के अलावा सिर्फ लॉ सीन ही प्रैक्टिस करवा रहा था, जिस पर जिनशिम को गुस्सा आता है। स्क्रिप्ट पढ़कर जंग जेलस होता है कि जिनशिम अपने को एक्टर के साथ किसिंग सीन करेगी। को एक्टर किस मास्टर के नाम से फेमस था। शूटिंग के दौरान जब किसिंग सीन होने लगता है तो जंग वो सीन रोकने लगता है। ये उनका मैनेजर उसे वहाँ से ले जाता है। जिनशिम को जब ये बात पता चलती है तो वो जंग को हंसते हुए बताती है कि असल में नहीं करते, सिर्फ करने का ड्रामा करते हैं। ये सब करते हुए वो दोनों एक दूसरे के बहुत करीब आ जाते हैं। लॉ फर्म के स्टाफ का डिनर था, जहां सब डिनर करते हुए बातें कर रहे थे। तो इतनी देर में जिनशिम अपनी मीटिंग खत्म करके वहां आ जाती है। वो सब हिडन रिलेशनशिप की बात कर रहे थे। जिनशिम अपने और जंग के रिलेशनशिप को रिवील कर देती है। ये सुनकर सीईओ परेशानी में निकल जाते हैं। सब समझ जाते हैं वो जिनशिम के लिए फीलिंग्स रखते हैं। जंग बहुत दिनों से घर लेट आता है तो उसका फ्रेंड सोचता है उसे किसी के साथ की जरूरत है। वो उसके लिए ब्लाइंड डेट फिक्स करता है। वो ये सरप्राइज प्लान करके एक रेस्टोरेंट में जंग को बुलाता है।
वहाँ वो लड़की भी आ जाती है। जंग बहुत ऑकवर्ड फील करता है। इतने में जिनशिम वहाँ आकर जंग को ले जाते हुए उस लड़की को बताती है कि जंग की गर्लफ्रेंड वो है। जंग नाराज जिनशिम को मनाने लगता है, लेकिन वो कुछ नहीं सुनती तो जंग उसकी पोजेसिवनेस देखकर हंसने लगता है। शूटिंग पर जिनशिम को पता चलता है कि उसे 24 घंटे के बाद ड्रामे की शूटिंग के लिए आउट ऑफ कंट्री जाना है। वो जल्दी से जंग के पास ऑफिस जाती है। वो लोग अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं। जिनशिम अब्रॉड चली जाती है। पूरे एक महीना जंग उसे बहुत मिस करता है। वीडियो कॉल पर बात भी करता है। जिनशिम के आने में पाँच दिन रह गए थे। तब जंग को उसकी कॉल आती है। जिनशिम जल्दी में थी। वो उसे कहती है कि आर्टिकल के बारे में परेशान ना हो, वो जल्दी आ जाएगी, पर तब तक उसका फोन बंद रहेगा क्योंकि मीडिया के लोग बहुत तंग कर रहे हैं। जंग कुछ खास समझ नहीं पाता तो इंटरनेट पर आर्टिकल देखता है जिसमें जिनशिम और किस मास्टर के अफेयर की न्यूज़ थी, लेकिन वो इस न्यूज़ पर खास तवज्जो नहीं देता। वो दिन आ जाता है जब जिनशिम वापस आ जाती है। वो बार बार जंग को कॉल कर रही थी, लेकिन वो कॉल पिक नहीं करता। घर पहुंचने पर उसे टेबल डेकोरेट मिलती है। जंग उसे सरप्राइज देता है। वो दोनों हग कर लेते हैं। अब हम देखते हैं जिनशिम का ड्रामा सक्सेसफुल जाता है। उसकी सक्सेस की पार्टी रात को है। तब वो जंग को कॉल करके उसे शॉपिंग पर ले जाती है। वो एक महंगा सूट उसके लिए पसंद करती है। वो जंग को पार्टी पर अपने बॉयफ्रेंड के तौर पर इंट्रोड्यूस करवाना चाहती है क्योंकि वो अब अपने रिलेशनशिप को छुपाना नहीं चाहती। पार्टी पर दोनों एक कार से उतरते हुए हाथ पकड़कर अंदर दाखिल होते हैं। जंग प्रिंस लग रहा है जबकि जिनशिम भी एक प्रिंसेस की तरह लग रही है। वो अपना रिलेशनशिप सबके सामने अनाउंस करते हैं। सब उनके लिए खुश हैं और यहाँ इस ड्रामे टच माय हार्ट की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। Thank you for watching.